हेलो, स्वागत है आपका free GK Quiz channel पे। मेरा नाम है किरण भाबर। आज के इस वीडियो में हम याद करने वाले हैं प्रमुख राजवंश, संस्थापक तथा उनकी राजधानी। मैं आपको ट्रिक से याद करवाऊंगी जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बाकी आप लोगों को ध्यान में रखना होगा, ठीक है, क्योंकि इस टॉपिक से रिलेटेड एमसीक्यूज़ आपके एग्जाम में ज़रूर पूछे जाएंगे। यहाँ पर आज हम 50 इंपॉर्टेंट राजवंश, संस्थापक और राजधानी आराम से याद कर लेंगे। हम इतिहास पढ़ते हैं, उसमें हिस्ट्री पढ़ें चाहे या फिर मध्यकालीन पढ़ें या फिर हम आधुनिक पढ़ें, ठीक है, वहाँ पर हमें बहुत सारे वंशजों के नाम पढ़ने के लिए मिलते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन आपसे यहाँ से डायरेक्ट पूछे जाते हैं कि जो हर्यक वंश है इसके जो संस्थापक है वो वो कौन रहे हैं, या फिर आपसे पूछेंगे कि उनकी राजधानी क्या रही थी, ठीक है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा आपसे एग्जाम में। तो अगर आपको ट्रिक से याद है या फिर आप इस चीज़ को ध्यान में रखते हैं तो आपके जो एक दो मार्क्स हैं वो कहीं नहीं जाने हैं, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। मैं एक छोटी सी स्टोरी बनाऊंगी, उससे रिलेट करूंगी और याद करने की हम कोशिश करेंगे, ठीक है। देखिए, हर एक वंश के जो संस्थापक है वो है बिंबिसार और इनकी जो राजधानी रही है वो है राजगृह, ठीक है। हर एक वर्ड में आप ढूंढिएगा कुछ ऐसा वर्ड जो आपके डेली यूजेज में आता है या फिर जो हमने देख रखा है, ठीक है। तो हर एक से हम बनाएंगे हर एक, ठीक है। हर एक से क्या बनाएंगे, हर एक बिंबी से हो जाएगा बेबी। तो हर एक बेबी को हम कहाँ रखते हैं, राजगृह में रखते हैं। कहाँ रखते हैं, राजगृह में रखते हैं, ताकि उनकी परवरिश अच्छे से हो सके, ठीक है। राजगृह आप आपके घर को ही कहिएगा, ठीक है। कहाँ रखोगे आप, हर एक बेबी को कहाँ रखोगे, अपने घर में रखोगे। घर ही आपका है राजगृह, ठीक है, ताकि उसकी परवरिश अच्छे से हो। तो ये आपको याद हो गया इस तरह से। इसी तरह से हम बाकी याद करेंगे। आप देखिए, शिशुनाग वंश, इसके जो संस्थापक है वो है शिशुनाग और इनकी जो राजधानी है वो है वैशाली, ठीक है। तो देखिए शिशुनाग वंश और शिशुनाग, ठीक है, यहाँ पर नाम से रिलेट कर रहा है तो आप इसको याद रखिएगा कि जो शिशुनाग है उन्हीं ने अपने शिशुनाग वंशज की स्थापना की थी, ठीक है, और इनकी जो राजधानी थी वो थी वैशाली में, ठीक है। तो देखिए शिशु से हम याद करेंगे, कोई छोटा सा बेबी है उसको हम किस में लपेटते हैं, शॉल में, ठीक है। तो शाली में आपको शॉल वर्ड यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, शॉल वर्ड यहाँ से आप निकाल लेंगे, ठीक है। तो जो शिशु है, बेबी है छोटा सा, उसको हम शॉल में लपेटते हैं, ठीक है। इस तरह से आपको ये भी याद हो गया। अब देखिए नंद वंश, इसके जो संस्थापक है वो है महापद्म नंद और इनकी जो राजधानी रही थी वो थी पाटलिपुत्र, ठीक है। देखिए पाटलिपुत्र वाले बहुत सारे ऐसे वंशज हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम एक ही वर्ड निकालेंगे हर बार, पुत्र, ठीक है। अब देखिए नंद, नंद आपको पता है नंदी, ठीक है, आप आप जानते हैं ना नंदी किसे कहते हैं, गाय को कहते हैं, ठीक है। तो महापद्म में आपको महावर्ड दिख रहा है और महा से क्या वर्ड निकलता है हमेशा हमारा, महाकाल, ठीक है। तो जो हमारे महाकाल हैं, महादेव जी हैं, उनके पास क्या थे, नंदी थे, बहुत सारे, क्या थे, नंदी थे।
ठीक है, इस तरह से आप इसको रिलेट कर लेंगे। और पुत्र, पुत्र से हो जाएगा छोटा बेबी। और नंदी कौन होते हैं एक्चुअल में? गाय के बच्चे होते हैं, गाय के पुत्र होते हैं। ठीक है, इस तरह से आप रिलेट कर लेंगे, ये भी आपको आराम से याद हो जाएगा। अब देखिए मौर्य वंश, मौर्य वंश के जो संस्थापक है वो है चंद्रगुप्त और इनकी भी राजधानी रही है पाटलिपुत्र। ठीक है, यहाँ से पुत्र वर्ड निकालेंगे। अब देखिए जो पुत्र होते हैं ना छोटे छोटे, वो चंद्र को देख के क्या कहते हैं कि ये मेरा है। ठीक है, मेरा से हो जाएगा मौर्य, और यहाँ चंद्र लिखा है मतलब कि चांद हमारा। ठीक है, तो जो छोटे छोटे पुत्र होते हैं वो चंद्र को देख के क्या कहते हैं कि ये मेरा है, मौर्य मेरा है ये, इस तरह से कहते हैं ना बच्चे जिद करते हैं कि अरे ये तो मेरा है। ठीक है, याद हो गया। शुंग वंश के जो संस्थापक है वो है पुष्यमित्र शुंग और इनकी राजधानी रही है पाटलिपुत्र। ठीक है, यहाँ से भी पुत्र वर्ड निकालिएगा। ठीक है, और देखिए सुंग वर्ण लिखा है ना, सुंग से हम निकालेंगे यहाँ पे सूंघना। ठीक है, तो हम सूंघना किसे पसंद करते हैं? पुष्य को। पुष्य मीन्स पुष्प को। ठीक है, पुष्य वर्ड से हम निकालेंगे पुष्प। ठीक है, तो फूल को हम क्या करते हैं? सूंघते हैं। ठीक है, और ज़्यादातर ऐसी हरकतें कौन करते हैं? पुत्र करते हैं ना, छोटे छोटे पुत्र, छोटे छोटे बच्चे। ठीक है, पुत्र से आप बच्चे रिलेट करिएगा कि छोटे छोटे जो बच्चे होते हैं ना, पुत्र होते हैं, वो सूंघते हैं किसे? पुष्प को। ठीक है, हर फूल को वो सूंघते रहते हैं। ठीक है, इस तरह से आपको आराम से याद हो जाएगा। आप देखिए कण्व वंश के जो संस्थापक है वो है वासुदेव और इनकी राजधानी रही है पाटलिपुत्र। ठीक है, यहाँ से भी पुत्र निकालिएगा वर्ड। ठीक है, कर्ण और वासुदेव आपको पता है ये देव के पुत्र हैं। ठीक है, मतलब ये हमारे भगवान के पुत्र हैं, है ना। कर्ण भी एक देव हैं और वासुदेव भी एक देव हैं। ठीक है, तो ये देव के पुत्र हैं। किनके पुत्र हैं ये? किनके पुत्र हैं ये? देव के पुत्र हैं, एक वासुदेव, दूसरा कर्ण। ठीक है, याद हो जाएगा आपको आराम से, ये ना भगवान के नाम है। ठीक है, कर्ण और वासुदेव। वैसे छत्तीस करोड़ भगवान है, देवी देवताएं हैं, तो उनमें से ये भी एक नाम है। ठीक है, अब देखिए सातवाहन, इसकी जो संस्थापक है वो है सिमुक और इनकी राजधानी रही प्रतिष्ठान। ठीक है, प्रतिष्ठान, प्रति मतलब आपको बताया इस तरह से हम बनाते हैं ना एरो प्रति। ठीक है, कहते हैं ना प्रति नग हमने ये खरीदा है, प्रति नग ये मिला है हमें। ठीक है, तो देखिए सात वाहन से हो जाएगा सात, सेवन, और वाहन मीन्स गाड़ियाँ। ठीक है, तो जो सात वाहन इन्होंने खरीदे हैं ना, वो प्रति कैसे खरीदे हैं? सेम सेम है ना, हर किसी को उन्होंने सेम सेम खरीद लिया। सात गाड़ियाँ खरीद ली इन्होंने, लेकिन सेम खरीदी है बिल्कुल। ठीक है, सिमू, सिमुक से आपको सिम, सिमू वर्ड दिख रहा है ना, सिमू से हो जाएगा हमारे सेम। ठीक है, एक वर्ड निकालेंगे आप यहाँ से सेम। ठीक है, तो जो सात वाहन है ना बिल्कुल ये सेम सेम खरीदे हैं। ठीक है, प्रति मीन्स की प्रति इस तरह से एरो हम बनाते हैं ना, प्रति मतलब कि इन्होंने जो एक जो जितनी भी गाड़ियाँ खरीदी उन्होंने प्रति कैसी खरीदी हैं, सेम सेम खरीदी है। ठीक है, इस तरह से थोड़ा सा रिलेट करोगे तो आराम से याद हो जाएगा। देखिए इनको याद करना ज़रूरी है क्योंकि क्वेश्चन डायरेक्ट बनेंगे। ठीक है, तो आप चाहे ट्रिक से याद करें या फिर आप इसको यहीं पर ध्यान रख लें। ठीक है, ध्यान रखना थोड़ा मुश्किल है इसलिए हम ट्रिक का सहारा ले लेते हैं, जो काफ़ी आसान है याद करना भी, और एग्जाम में पूछा भी जाए तो फट से हम आंसर इसका दे सकते हैं। अब देखिए कुषाण वंश, इसके जो संस्थापक है वो है कुजल कडफिसेस, और जो इसके सॉरी, इसके संस्थापक है कुजल कडफिसेस और राजधानी रही है पुरुषपुर, ठीक है। तो देखो कृषाण से क्या वर्ड निकला आ रहा है, कृषाण से हो जाएगा कृष्ण, ठीक है। तो जो हमारे कृष्ण भगवान हैं उसमें हम जल डालते हैं, ठीक है। कुजल में जल वर्ड दिख रहा है आपको, जल डालते हैं ना, जब भी उनकी मूर्ति को धोना रहता है, साफ करना रहता है, तो हम उन पर जल डालते हैं, ठीक है। और कृष्ण भगवान एक्चुअली में क्या है, पुरुष है, एक तरह से क्या है वो पुरुष है, ठीक है। तो याद हो जाएगा ये भी आराम से आपको। आप देखिए गुप्त वंश, इसके जो संस्थापक है वो है श्रीगुप्त और इनकी राजधानी भी है पाटलिपुत्र, ठीक है। तो देखिए ये गुप्त वंश है ना, ये एक्चुअल में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वैसे पढ़ा चुकी हूँ मैं सब, पूरी हिस्ट्री आपको पढ़ा चुकी हूँ, उसमें हम, मैंने आपको प्राचीन, मध्यकालीन, आधुनिक सब पढ़ा दिया ए टू जेड, और सबके बारे में स्टोरी भी बता चुकी हैं। तो ये जो गुप्त वंश है ना, एक्चुअल में ये काफ़ी ज़्यादा फेमस रहे हैं, ठीक है। तो देखिए गुप्त और यहाँ श्रीगुप्त लिखा है तो आप तो रिलेट कर लोगे आराम से, ठीक है। बाकी यहाँ पाटलिपुत्र राजधानी कैसे याद करेंगे, देखिए यहाँ पर भी पुत्र वर्ड निकाले आप, तो देखिए जो ये गुप्त वंश के जो पुत्र रहे हैं ना, एक्चुअली इन्होंने बहुत ही अच्छा इतिहास रचा है, ठीक है। इन्होंने बहुत ही अच्छा इतिहास रचा है, ठीक है। इस तरह से आपको याद हो जाएगा आराम से कि जो पुत्र रहे ना गुप्त वंश के, इन्होंने बहुत ही अच्छा इतिहास रचा है। अब देखिए वाकाटक वंश, इनकी जो संस्थापक है वह है विंध्य शक्ति और इनकी राजधानी बुक में नहीं लिखी हुई है, इसलिए मैंने यहाँ पर ब्लैंक छोड़ के रखा है, ठीक है। अब देखिए वाकाटक में लिखा है ना काट, वाकाटक में एक वर्ड है, ये देखिए काट बीच में ना, तो काट, काट मीन्स कट करना, ठीक है। तो आप हर चीज़ को काट सकते हैं, लेकिन जिसके पास शक्ति होगी ना, शक्ति मीन्स पावर, आप उसे नहीं काट सकते, ठीक है। इस तरह से ये भी आपको आराम से याद हो जाएगा। अब देखिए हूण वंश, इसके जो संस्थापक है वो है तोरमाण और यहाँ पर इसकी जो राजधानी वो है स्लाइकोट, ठीक है। इसके लिए कुछ खास ट्रिक नहीं है, बस आपको ये ध्यान रखना है यहाँ पर भी ण है और यहाँ पर भी ण है, थोड़ा सा रिलेट हो जाएगा, दो तीन बार भी अगर इसको पढ़ोगे तो आराम से याद हो जाएगा, ठीक है। हूण वंश, तोरमाण, ठीक है, तो ण ण यहाँ पर है और स्लाईकोट, ठीक है, स्लाईकोट थोड़ा सा डिफरेंट है वर्ड, तो आपको ये भी याद हो जाएगा कि हूण वर्ड भी थोड़ा सा डिफरेंट है, तो ये इसकी राजधानी है, ठीक है। थोड़ा ऑप्शंस आप देखोगे ना तो थोड़ा सा आपके माइंड में भी आएगा कि यार इसकी तो कोई ट्रिक हमने बनाई नहीं थी, तो मे बी ये इसी का ही होगा, ठीक है। अब देखिए वर्धन वंश, इसके जो संस्थापक है वो है पुष्यभूति और यहाँ की जो राजधानी रही है वो है थानेश्वर कन्नौज, ठीक है। वर्धन में आपको धन वर्ड दिख रहा है, ठीक है, धन वर्ड, ठीक है, धन मीन्स पैसा, मनी, ठीक है। तो देखिए अगर किसी के पास काला धन मिलेगा ना, तो ये जो थाने वाले हैं ना, थानेश्वर में थाना वर्ड लिखा ना, ये जो थाने वाले हैं ना, इसको मार मार के भूत बना देंगे। क्या बना देंगे? भूत बना देंगे, ठीक है। तो याद हो जाएगा आपको आराम से कि धन, धन अगर जिसके पास काला निकल जाएगा तो ये जो थाने वाले हैं उसको मार मार के भूत बना देंगे, ठीक है। इस तरह से आपको आराम से याद हो जाएगा, रिलेट कर लोगे। अब देखिए पांडे वंश, इसके जो संस्थापक है वो है नेडियन और मुदरे, ठीक है, मदुरई यहाँ की क्या है राजधानी, ठीक है, मदुरई। अब देखिए पांडे से क्या याद आता है आपको, है ना, पांडे जी बजाए सिटी, ठीक है, इस तरह से वो गाना है ना वो याद आता है। तो उसमें पांडे जी का रोल क्या होता है, थोड़ा सा नॉटी टाइप का होता है ना, तो पांडे जी का रोल कैसा है उसमें नॉटी टाइप का है। तो नेंडी ऑन वर्ड से आप एक वर्ड रिलेट कर सकते हो कि नॉटी, नॉटी नेंडी ऑन, ठीक है। तो नॉटी टाइप के रहे हैं उसमें पांडे जी। और मदुरई आप याद रख लीजिएगा, ठीक है, मदुरई, ठीक है, मदुरई यहाँ के इसकी राजधानी रही, ठीक है, मदुरई। अब देखिए चोल वंश, इसके जो संस्थापक है वो है विजयालय और इनकी राजधानी रही है तंजौर, ठीक है, तंजौर। अब देखिए चौल से क्या होता है, चौल मीन्स चल, चल भाई चल विद्यालय ले चलो तुझे, ठीक है, चल भाई विद्यालय ले चलो। लेकिन स्टूडेंट या फिर जो आपका फ्रेंड है वो स्कूल जा नहीं रहा है, तो आप उसको ज़ोर से बोलोगे कि चल ना विद्यालय चल, ठीक है। आप उसे कैसे बोलोगे, ज़ोर से बोलोगे ना। तो देखिए तंजौर में जोर वर्ड आ रहा है, ज़ोर से, ठीक है, और चौल मीन्स चलने के लिए आप बोल रहे हैं, और विजयालय को तो आप क्या बना रहे हो वर्ड को, विद्यालय, ठीक है। तो कोई कह रहा है कि चौल विद्यालय, लेकिन नहीं चलोगे तो वो आपको जोर से बोलेगा चौल विद्यालय, ठीक है, याद हो जाएगा आराम से। आप देखिए पल्लव वंश के संस्थापक रहे हैं सिंहवर्मन चतुर्थ और इनकी जो राजधानी है वो है कांचीपुरम, ठीक है। तो देखिए पल्लव में लिखा है ना पल, पल मीन्स पालना, ठीक है। तो कोई सिंह है, ठीक है, आपने देखा ना जू में अगर सिंह को पालते हैं तो उनको हम एक कांच है ना, कांची हो जाएगा, कांच जैसा हम बना के रखते हैं ना, जू वाले जो डिज़ाइन करते हैं वो कांच जैसा बना के रखते हैं, ठीक है, थोड़ा ताकि सेफ्टी रहे और लोग उन्हें बाहर से देख पाए, ठीक है। तो कांच जैसा बना रहता है, कांचीपुरम से हो जाएगा कांच, ठीक है, कांच जैसा बना रहता है। और किसी शेर को पल मीन्स पालना है किसी सिंह को, तो उसे कांच जैसे जगह में आपको रखना पड़ेगा, ठीक है, ताकि दूसरे पे अटैक ना कर सके और उसे आराम से हम पाल भी सके, ठीक है। इस तरह से याद हो जाएगा। देखिए ये ट्रिक्स अच्छी लग रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है, और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट है देखिए राष्ट्रकूट, इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रकूट इनके जो संस्थापक है वह दंती दुर्ग और इनकी राजधानी रही है मान्यखेट, ठीक है। देखिए राष्ट्रकूट में आपको एक वर्ड दिख रहा है कूट, ठीक है, तो देखिए कूट मीन्स कूटना, ठीक है, मारना कूटना, ठीक है। तो किसी को इतना कूटा है कि उसका पूरा मुंह भी बिगाड़ दिया है और उसकी पूरी दुर्गति हो चुकी है, तो दंती दुर्ग से हो जाएगा दुर्गति, ठीक है। कूट कूट कर, कूट कूट कर, देखिए कूट कूट कर उसकी दुर्गति बिगाड़ दी और इतना मारा कि उसका मान्यखेट मीन्स की मुखौटा, पूरा मुखौटा ही उसका बिगाड़ दिया, ठीक है। इस तरह से याद हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए चालुक्य, इसमें कल्याणी भी है, चालुक्य में बादामी भी है, चालुक्य में बैंगी भी है, ठीक है। इसके लिए एक अलग से वीडियो में बना चुके हैं वैसे, और ए टू जेड चीज़ें सब समझा दी थी, ठीक है। देखिए इनमें ये क्या है, ये सब चालुक्य में ही तो आते हैं, लेकिन यहाँ पर डिफरेंस ये है कि ये कल्याणी है, इन्हें बादामी कहते हैं और इन्हें बैंगी कहते हैं, ठीक है। जो कल्याणी है इनके जो संस्थापक है वह है तैलप द्वितीय और मान्यखेट कल्याण, ठीक है, ये इनकी राजधानी थी। और बादामी वालों की थी जयसिंह प्रथम इनके संस्थापक और राजधानी थी वातापी, ठीक है। चालुक्य बैंगी, बैंगी के जो संस्थापक रहे हैं वो है विष्णुवर्धन और इनके भी जो यहाँ पर राजधानी थी वो थी बैंगी, ठीक है। तो बैंगी बैंगी तो आपको आराम से याद हो जाएगा, ठीक है। बाकी अब आपको ये याद रखना है कि चालुक्य जो बैंगी वाले थे इनके जो संस्थापक थे वो थे विष्णुवर्धन, ठीक है। तो देखिए विष्णुवर्धन में भी हम यहाँ धन वर्ड निकालेंगे, ठीक है। तो जिसके पास धन है वो मैगी आराम से खरीद सकता है, ठीक है। वर्धन से निकलेगा धन, धन जिसके पास है वो बैंगी से हो जाएगा मैगी, मैगी आराम से खरीद सकते हैं, ठीक है। अब देखिए बादामी, बादामी से भी बादाम है भैया, तो बादाम जो खाएगा अच्छे से उसकी जय जय अच्छे से हो सकती है, ठीक है। क्या हो जाएगी उसके आराम से जय जय ठीक है, बादाम खा के आप स्ट्रांग हो जाएंगे और आपकी जय जय होने लगेगी, ठीक है। और इसकी राजधानी वातापी आप याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए जो चालुक्य कल्याणी हैं उनके जो संस्थापक थे वो है तेलप द्वितीय, ठीक है, तेलप द्वितीय। और इनकी जो राजधानी वो है मान्यखेट कल्याण, ठीक है। तो कल्याणी और कल्याण यहाँ पे तो लिखा हुआ है, तो आप इसको आराम से याद कर सकते हैं, ठीक है, राजधानी। लेकिन इसके संस्थापक ध्यान रखिएगा वो है तेलप द्वितीय, ठीक है। कौन है? तेलप द्वितीय, ठीक है। तो देखिए कल्याण से मतलब कि कल्याण हो रहा है आपका, है ना। तो अगर आपकी मान्यखेट में भी मुखौटा बढ़ा रहा है ना, तो देखिए मुखौटे पे अगर आप तेल लगाएंगे तो आपका कल्याण हो जाएगा, ठीक है। बहुत सारे ऑयल आते हैं ना बाज़ार में ब्रांडेड वाले, फेस पे लगाने से आपका चेहरा थोड़ा चमकता है। तो इस तरह से आप ट्रिक बना सकते हैं कि आपका कल्याण हो जाएगा अगर आपके मान्यखेट से मतलब कि मुखौटे पे अगर आप तेल तेल लेप लेंगे तो, ठीक है। ठीक है, ये सारे याद हो गए आराम से। बस आपको यहाँ पर इसकी राजधानी वातापी ध्यान रखनी होगी, ठीक है। अब देखिए होयसल वंश, होयसल वंश के जो संस्थापक है वो है विष्णुवर्धन और इनकी जो राजधानी थी वो थी द्वार समुद्र, ठीक है। तो देखिए होयसल, होयसल से हो जाएगा हमारा, देखिए ध्यान से सुनिएगा कि देखिए होयसल मतलब कि हौसला, ठीक है। हौसला रखो, धन, यहाँ विष्णुवर्धन में भी धन बढ़ा रहा है ना, हौसला रखो, आपके पास धन है, कोई ना कोई द्वार खुल ही जाएगा, ठीक है। कभी कोई हौसला खो देता है तो हम क्या कहते हैं कि भैया हौसला रखो, आपके पास धन है, कोई ना कोई द्वार खुल ही जाएगा, कोई ना कोई रास्ता खुल ही जाएगा क्योंकि आपके पास धन है, ठीक है। इस तरह से याद हो जाएगा। अब देखिए यादव वंश, इनके जो संस्थापक थे वो थे भिलब फिफ्थ और इनकी जो राजधानी थी वो थी देवगिरी, ठीक है। तो देखिए यादव में दव और यहाँ देव, ठीक है, रिलेट कर रहा है, मैच हो रहा है, तो आप इसको आराम से याद कर लोगे, ठीक है। और भिलब, भिलब वर्ड को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। देखिए ट्रिक में हर चीज़ आपको याद नहीं हो पाएगी, तो कुछ चीज़ें आपको भी याद रखनी होगी, ठीक है। बाकी ट्रिक से तो बहुत कुछ याद हो ही रहा है आपको। अब देखिए कंदम वंश, इनके जो संस्थापक थे वो थे मयूर सरमन और इनकी राजधानी थी वनवासी, ठीक है। इसे याद करना बहुत आसान है। देखिए जो चीज़ें आराम से मिल जाती है ना उस पर ट्रिक बनाना बहुत आसान हो जाता है। देखिए कंदम से क्या होता है, कदम, कदम से हम क्या वर्ड निकालेंगे, कदम, ठीक है। तो कदम मयूर, मयूर मीन्स मोर, तो अपने कदम मयूर कहाँ रखता है, वन में रखता है। कहाँ रखता है, वन में रखता है, ठीक है। और इस तरह से भी आप याद कर सकते हैं कि जो मयूर है वो एक्चुअल में वन का वासी है, ठीक है। वनवासी होता है ना, वो वन का वासी, वासी है कौन, मयूर। और जो मयूर है अपने कदम, कदम कहाँ रखता है, वन में रखता है, ठीक है। इस तरह से आप ये भी याद कर सकते हैं और ये भी याद कर सकते हैं आराम से, ठीक है। और हम यहाँ पे तीनों चीज़ें एक साथ याद कर रहे हैं तो ये आप आराम से याद रख सकते हैं, ठीक है। एक छोटी सी लाइन बस आपको याद रखनी है। अब देखिए काकतीय वंश, इसके जो संस्थापक हैं वो है बीटा प्रथम और इनकी राजधानी रही है अनमकोंड, ठीक है।
तो देखिए काकतीय में लिखा है काका और बेटा में लिखा है बेटा, ठीक है। तो आप न्यूज़ पढ़ते रहते हैं, काका बेटा मिलके कांड करते रहते हैं, ठीक है। अम अमकोंड में लिखा है ना कांड, ठीक है। तो हम इस वर्ड में यहाँ से निकालेंगे कांड। तो जो काका है बेटा है वो एक्चुअल में मिलके कांड करते रहते हैं ना, इस तरह से आपने सुना भी होगा ना न्यूज़ में, और यहाँ पर वो ट्रिक भी आप आजमा सकते हो, ठीक है, याद हो गया। अब देखिए गंग वंश, इनके संस्थापक रहे ब्रजहस्त पंचम और कुवलाल व तलकाड इनकी राजधानी है, ठीक है। तो देखिए गंग से हो जाएगा गंगा नदी, ठीक है, गंग से तो आपको गंगा नदी याद आता है। तो जो गंगा नदी है, ठीक है, उस पर ब्रिज बना है, ठीक है, क्या बना है, ब्रिज बना है ना, क्या बना है उस पर ब्रिज बना है ना, ब्रजहस्त लिखा है ना, तो याद रखिएगा कि गंगा पे ब्रिज बना हुआ है, ठीक है। और अगर ब्रिज बन गया तब दो लोग उस पर आराम से जा सकते हैं, एक कोवलाल दूसरा तलकाड, ठीक है, दो लोग के नाम है कोवलाल दूसरा तलकाड, ठीक है। ऑप्शन में आपको ये दोनों दिया जाएगा, कोवलाल और तलगाड़ जो है ना वो गंगा नदी पर ब्रिज बन गया तो दोनों उस पर चल रहे हैं, ठीक है, इस तरह से याद हो जाएगा आराम से। अब देखिए जो पाल वंश है इसके संस्थापक रहे हैं गोपाल और मुंगेर इनकी राजधानी है, ठीक है। तो देखिए पाल से तो गोपाल ही याद आता है ना, पाल गोपाल, ठीक है, तो पाल गोपाल आराम से याद हो जाएगा। इनकी जो राजधानी वो है मुंगेर, ठीक है। तो मुंगेर से आप मयूर वर्ड भी इस तरह से थोड़ा सा रिलेट कर सकते हैं, मुंगेर मयूर, या फिर आप मथुरा भी याद कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारे गोपाल जी से मथुरा तो बहुत ज़्यादा रिलेट करता है, ठीक है। इस तरह से आराम से याद हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, सैन वंश, इनके संस्थापक रहे हैं सामंत सेन और इनकी राजधानी रही है लखनौती, ठीक है। सैन से हो गया सोना, और जो सोना जो है ना, जो सोना है, अब देखिए यहाँ पर भी सेन वंश लिखा है, यहाँ पर भी सामंत सेन लिखा है, तो नाम में सेन सेन लिखा है तो थोड़ा सा आप रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। जो सेन से हो जाएगा हमारा सोना, और सोना जिसके पास है वो है होता है लखनौती, मतलब कि लाखों वाला होता है, ठीक है। लखनौती में लाख लख वर्ड निकल रहा है ना, मतलब लाखों, ठीक है। तो जिसके पास सोना है उसके पास लाखों रुपए हैं, इस तरह से रिलेट कर लो, आराम से याद हो जाएगा। अब देखिए कारकोटक वंश, ठीक है, कारकोटक वंश, इसके जो संस्थापक वो है दुर्लभ और राजधानी रही है वर्धन, ठीक है। देखिए बहुत आसान है इसको याद करना। देखिए कारकोटक, ठीक है, कारकोटक दो वर्ड निकल रहे हैं, एक कार दूसरा कोट, ठीक है। तो कोई आदमी है जिसने कार कार में आया प्लस उसने कोट पहना हुआ है, ठीक है। तो कार कोट किसके पास होते हैं, जिसके पास दुर्लभ, वो ऐसा इंसान है जो बहुत ही दुर्लभ है, जिसके पास बहुत ज़्यादा धन है, ठीक है। वर्धन में क्या लिखा है, धन, है ना। और जिसने कारकोट पहना है एक्चुअल में है तो वो बड़ा ही दुर्लभ इंसान, क्योंकि उसके पास बहुत सारा धन है, ठीक है। आम जनता के पास इतना धन नहीं है, पर उसने कार भी कोट भी पहना है और वो बड़ा ही दुर्लभ है, उसके पास बहुत सारा धन है, ठीक है। इस तरह से आराम से रिलेट करके याद हो जाएगा, ठीक है। ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी आप लोगों को याद करने में, एक दो बार भी अगर आप वीडियो देखते हैं तो सब याद हो जाएगा। अब देखिए उत्पल वंश, इसके जो संस्थापक है वो है अवंती वर्मन, हम्म ठीक है, इसे ध्यान में रखिएगा आप, जो बहुत ही ज़्यादा अति महत्वपूर्ण है उसके ट्रिक के साथ मैं आराम से याद कर रहा हूँ, ठीक है, इसे आप ध्यान रख लीजिए, ठीक है। उत्पल वंश अवंती वर्मन, ठीक है। लोहार वंश के जो संस्थापक है वो है संग्राम राज, ठीक है, संग्राम राज। तो देखिए लोहार्स में लिखा है ना लोहा, आपको पता है ना जो लोहा होता है वो ग्राम में बिकता है, ठीक है। संग्राम में ग्राम वर्ड दिख रहा है आपको, तो जो लोहा है वो ग्रामों में बिकता है, ठीक है। और जिस जो खरीद रहा है भैया वो राज कर रहा है, या फिर जो बेच भी रहा है वो भी राज कर रहा है ना। सोना काफ़ी महंगा जाता है, सॉरी लोहा काफ़ी महंगा जाता है ना, तो जो लोहा है, जो लोहार है वो ग्राम में क्या कर रहा है, लोहार लोहे को बेच रहा है या फिर खरीद रहा है, ठीक है। इस तरह से थोड़ा रिलेट कर लेना आराम से। अब देखिए वर्धन वंश ना, वर्धन वर्ड काफ़ी बार आपको सुनने के लिए मिला है यहाँ पर, यहाँ पर, और विष्णुवर्धन में भी काफ़ी बार पढ़ने के लिए मिला, ठीक है। तो थोड़ा एक दो बार आप याद रखेंगे ना इसको तो आराम से याद हो जाएगा, ठीक है। वर्धन वंश के संस्थापक रहे कामरूप पुष्यवर्मन, और इनकी जो राजधानी थी वो थी प्रयाग ज्योतिषपुर, ठीक है, प्रयाग ज्योतिषपुर। तो देखिए वर्धन में भी हम धन ही निकालेंगे, ठीक है। तो धन किसके पास होगा, जो काम करेंगे, ठीक है। काम रूप में लिखा है ना काम, तो भैया धन उसी के पास होगा, धन उसी पे के सामने प्रसन्न होगा जो ज़्यादा काम करेगा, ठीक है। क्या करेगा, काम करेगा। तो देखिए यहाँ ज्योतिषपुर लिखा है ना, ज्योतिषपुर से निकालेंगे हम एक वर्ड ज्योति, ठीक है, ज्योतिष है ना। तो जो ज्योतिष होता है ना, ज्योतिष वगैरह हमारा हाथ देखते हैं और कहते हैं ना कि भाई आप काम अच्छा करो, आपके पास धन बहुत सारा आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप रिलेट कर लेंगे। यहाँ धन भी लिखा है या काम भी लिखा है, यहाँ पे ज्योतिष भी लिखा है, ठीक है। तो आप रिलेट कर लो कि भैया आपके पास धन बहुत आएगा जब आप काम करेंगे, और ऐसा आपको किसने बताया, किसी ज्योतिष ने बताया, ठीक है। इस तरह से देखिए दो तीन तरह की लाइन बनती है और आप यहाँ आराम से याद कर लेंगे। और देखिए गुर्जर प्रतिहार, ठीक है, गुर्जर प्रतिहार, इसके जो संस्थापक रहे हैं वो नागभट प्रथम है ना, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, नागभट प्रथम है, और इनकी राजधानी है कन्नौज, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, गुर्जर से हम क्या हो रहा है, कुछ गुजर रहा है, आपके पास से क्या गुजर रहा है, कुछ गुजर रहा है, लेकिन क्या गुजर रहा है, नाग गुजर रहा है, ठीक है। क्या गुजर रहा है, नाग, ठीक है। ये नागभट में नाग लिखा है ना, तो भैया आपके बगल से क्या गुजर रहा है, कोई नाग गुजर रहा है, तो आप उसको देखते से ही उस पर क्या करोगे, आप उस पर प्रतिहार कर दोगे, ठीक है। क्या कर दोगे, प्रतिहार कर दोगे उस पर, है ना। गुर्जर गुजर रहा है कुछ, सामने से क्या गुजर रहा है, नाग गुजर रहा है, और उस पर हमने क्या कर दिया, प्रतिहार कर दिया ना। इस तरह से आप याद कर लेंगे। और कन्नौज, ठीक है, कन्नौज से आप कन्नौज को बना लीजिए, कन्नौज का अनाज भी बना सकते हैं आप, ठीक है। कन्नौज वर्ड को आप क्या रिलेट कर सकते हैं, अनाज। तो अनाजों में अनाज की जो बोरियां होती हैं वहाँ पर अक्सर सांप देखने के लिए मिल जाते हैं ना खेत खलिहान में, ठीक है। तो जो अनाज होते हैं कन्नौज से हो जाएगा अनाज, और अनाज में आपके उधर से गुजर रहा था एक नाग और उस पर आपने कर दिया प्रतिहार, ठीक है। इस तरह से स्टोरी बनाना आसान है और याद कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए जो गढ़हाल गढ़ गढ़वाल वंश है।